Hello friends, welcome back to our channel Prathvi Foundation. आज हम आपके लिए जो वैकेंसी लेकर आए हैं वो निकली है एचआर डिपार्टमेंट में। तो अगर आप अपना करियर बनाना चाहते हैं ह्यूमन रिसोर्स में, या आप ऑलरेडी इस फील्ड में काम कर चुके हैं, आपको कुछ सालों का एक्सपीरियंस है, तो आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। वीडियो में आप एंड तक बने रहिए, सारी चीज़ें हमेशा की तरीके आपको डिटेल में एक्सप्लेन करेंगे, क्या इसमें आपकी जॉब प्रोफाइल होगी, कितनी आपको इनिशियली सैलरी मिलेगी और क्या आपकी जॉब लोकेशन होगी, साथ ही आपको एचआर का नंबर भी देंगे। पर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको फ्यूचर नोटिफिकेशंस मिलती रहें। सो फ्रेंड्स, HR MANAGER की प्रोफाइल के ऊपर वैकेंसी निकली है। अब इसमें आपको लोकेशन, सैलरी, ये सब चीज़ें बताने से पहले थोड़ा सा हम इसके Job Role और रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में बात कर लेते हैं। एचआर यानी ह्यूमन रिसोर्स, जो एक्ट करते हैं as a bridge between company और एक कैंडिडेट के बीच में। यानी कि एचआर जो होते हैं ये बेसिकली कैंडिडेट्स को रिक्रूट करते हैं कंपनी के लिए, कंपनी को एम्प्लॉयज़ ला के देते हैं, अच्छे एम्प्लॉयज़। तो अब ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में अगर आप एक मैनेजर हैं तो आपकी क्या Job Role और रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी, अब हम उस बारे में बात करेंगे। एक अच्छा HR MANAGER अपनी एक अच्छी टीम बनाएगा जिसमें कि डिफरेंट डिफरेंट एम्प्लॉयज़ होंगे, जैसे कि एचआर असिस्टेंट होंगे, एचआर जर्नलिस्ट होंगे, रिक्रूटर्स होंगे। तो ये जो एचआर टीम आप बनाएँगे वो आपको आपके अलग-अलग काम में हेल्प करेगी। आपका ज़्यादातर काम आपके टीम के थ्रू होगा। एक अच्छी टीम को रिक्रूट करना, एक अच्छी टीम को रेडी करना, उसे ग्रूम करना, उसे कोच करना, ये एक HR MANAGER का इम्पॉर्टेंट काम हो जाता है। एज अ HR MANAGER पूरा जो स्टाफिंग प्रोसेस है, जैसे कि हायरिंग से लेकर एम्प्लॉय की एग्जिट तक या फिर कंपनी के अंदर एम्प्लॉय की कोई कंप्लेन हो, ये सारा जो पूरा काम है HR MANAGER उसमें कहीं ना कहीं इन्वॉल्व होगा। जैसे कि जब कंपनी में नए एम्प्लॉयज़ की हायरिंग करनी होती है तो उसके लिए जॉब पोस्टिंग के लिए डिस्क्रिप्शन लिखा जाता है, तो अलग-अलग वेंडर्स को, रिक्रूटर्स को वेबसाइट पे इन जॉब पोस्टिंग्स को डाला जाता है। तो उन वेबसाइट से वेंडर से बात करना, उनकी जो भी फीस हो उसे नेगोशिएट करना, तो ये सारा काम HR MANAGER करेगा। मतलब कि जो भी जॉब पोस्टिंग हुई है उसके थ्रू जो भी एप्लीकेशन कंपनी में आए हैं और फिर उसके बाद जो इंटरव्यू प्रोसेस कैसे होगा, ये जो सारा प्रोसेस है उसे मैनेज करने का काम HR MANAGER का हो जाता है। उसमें आपके पास आपको असिस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए आपकी पूरी टीम होगी, असिस्टेंट होंगे, रिक्रूटर्स होंगे, पर उन्हें टारगेट देना, इंसेंटिव देना, इस प्रोसेस में ट्रेन करना, ये काम भी HR MANAGER का होता है। आपकी कंपनी के जो भी लॉज हैं, जो भी रेगुलेशंस हैं, उनको फॉलो करना, और मेक श्योर करना कि आपकी टीम, आपका डिपार्टमेंट भी कंपनीज़ के लॉज और रेगुलेशंस को फॉलो करे। आप अपने एम्प्लॉयज़ को क्या सैलरी ऑफ़र कर रहे हैं, आपकी कंपनी में जो भी न्यू हायरिंग हो रही है उसको आप क्या सैलरी दे रहे हैं, यानी कि आप किसे क्या सैलरी ऑफ़र कर रहे हैं इस काम के लिए आपको प्रोसेस बनाना, पॉलिसीज़ बनाना, ये सारा काम HR MANAGER का होता है। आपका जो स्टाफ है, आपकी जो टीम है, उसमें जो भी एम्प्लॉयज़ हैं उन्हें अच्छे से ट्रीट करना और कंपनी के गोल्स को मीट करना। अगर कोई टीम रिलेटेड इशू है तो उसमें असिस्टेंस प्रोवाइड करना, हेल्प करना, ताकि वो अच्छे से आगे ग्रो करें। आपको कंपैशनेट होके अपना काम करना है, तब जाके आप एक अच्छे HR MANAGER बन पाएंगे। और इसमें जो आपकी एक इंपॉर्टेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी होगी वो है अच्छे एम्प्लॉयज़ को रिटेन करना, जो कि कंपनी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि अगर किसी एम्प्लॉय ने रेजिग्नेशन डाल दिया और कंपनी को उसकी ज़रूरत है क्योंकि वो एक अच्छा एम्प्लॉय है, एक अच्छा परफॉर्मर है, तो उसे आप रिटेन करने में क्या कर सकते हैं, उसको कन्विंस करना ताकि वो रुक जाए और अपना रेजिग्नेशन वापस ले ले। तो यही कुछ आपकी Job Role और रिस्पॉन्सिबिलिटी होंगी बीइंग अ HR MANAGER. तो इतनी वाइड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को हैंडल करने के लिए आपके पास भी कुछ सेट ऑफ स्किल्स होने चाहिए, जैसे कि people management skill, analytical skill, M S Excel का सही यूसेज आपको आना चाहिए, पॉलिसीज़ के बारे में आपको अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स आपकी अच्छी होनी चाहिए, मैनेजमेंट स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, आपको एचआर मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर्स की नॉलेज होनी चाहिए और आपके पास आइडियली एक बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए ह्यूमन रिसोर्स में। अगर आपने एमबीए कर रखा है ह्यूमन रिसोर्स में तो और भी अच्छा है, लेकिन अगर आपने किसी और फील्ड में बैचलर्स डिग्री ले रखी है, एमबीए किया है, तो भी आप HR MANAGER के लिए जा सकते हैं। बस आपके पास कुछ सेट ऑफ स्किल्स होने चाहिए, जो मैंने अभी आपको बताए हैं, वो सारे सेट ऑफ स्किल्स आपके पास होने चाहिए। अब इसकी अगर हम जॉब लोकेशन की बात कर लें तो वो है ईस्ट दिल्ली। इसमें जो आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए वो है टेन टू ट्वेल्व ईयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए इस फील्ड में। और इसमें जो आपको सैलरी मिलेगी वो है forty thousand to fifty thousand per month. इसमें आपकी सैलरी डिपेंड करेगी आपके एक्सपीरियंस के ऊपर, जितना अच्छा आपका वर्किंग एक्सपीरियंस होगा उतनी उस अकॉर्डिंग आपकी सैलरी होगी। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं इस जॉब को करने में, एक्सपीरियंस है आपको टेन टू ट्वेल्व ईयर्स का इस पर्टिकुलर फील्ड में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी स्क्रीन पे एचआर की मेल आईडी और नंबर मेंशन, इस नंबर पे जाके आप डायरेक्टली एचआर से कांटेक्ट कर सकते हैं। किसी भी स्टेज पे आपसे एक सिंगल रुपीज़ चार्ज नहीं किया जाएगा, इसमें आपकी ज़ीरो इन्वेस्टमेंट है। डायरेक्टली आप इंटरव्यू के लिए अप्लाई कर सकते हैं इसमें।
कोई डाउट है अगर आपको इसके रिगार्डिंग तो उसे आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो अगर हेल्पफुल और यूज़फुल लगी हो तो उसे लाइक और शेयर करिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ऐसे ही डेली वैकेंसी की अपडेट पाने के लिए। Prathvi Foundation के मिशन रोज़गार इनिशिएटिव से जुड़िए और भी अपने आसपास लोगों को इस मिशन रोज़गार के बारे में बताइए। इन वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि जिस किसी को भी जॉब की नीड है उन तक ये वीडियो पहुंच सके और उनकी हेल्प हो सके। आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। तीनों का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन है। Thank you so much for watching.